हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं TD Power सिस्टम लिमिटेड से रिलेटेड। क्या इस शेयर से रिलेटेड हमने पहले बात करी है वो भी जानेंगे। आज लगभग पाँच परसेंट छः परसेंट ये शेयर भाग चुका है और 52 वीक हाई की बात करें तो तीन सौ चौदह रुपये का इसने हाई बनाया था। तो ये एक नए एरा की तरफ भागता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है, बट कुछ कंडीशंस के साथ, ठीक है। तो वो कंडीशन से रिलेटेड हम बातें करेंगे। लास्ट तक वीडियो में देखोगे तो आपको पूरे फंडामेंटल समझ में आएंगे, as well as chart pattern को आपको समझ में आएगा कि एग्जैक्टली किस तरफ ये शेयर भागता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। और क्या मेरे पास शेयर है या नहीं है उससे रिलेटेड भी हम बातें करेंगे। बट बिफोर the video में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे channel I am small cap investor, जो कि आपका चैनल है, इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इस तरीके के वीडियो मिलते रहे। लाइक कमेंट शेयर करें और इसी तरीके के बेहतरीन स्मॉल कैप शेयर, क्योंकि हमारे चैनल का नाम है स्मॉल कैप, तो इसलिए हम यहाँ पर स्मॉल कैप शेयर से रिलेटेड ही यहाँ पर बातें करते हैं। जाके वीडियोस देखेंगे तो आपको पता चलेगी कि एक से एक बेहतरीन, अ, शेयर से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करते रहते हैं और सीख सिखाते रहते हैं। बाकी सीखने का तरीका क्या है, तो वीडियोस देख के तो सीखना ही है। दूसरा, आप चाहो तो आप हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, basics to advance technical research, fundamental कब लेना है कब नहीं लेना है, शेयर क्यों लेके भाग जाता है, क्यों लेके गिर जाता है, ओके, क्या यहाँ पर साइकोलॉजी चलती है, ओके, कौन से शेयर भागते हैं कौन से शेयर गिरते हैं, वो सब चीज़ इस पर्टिकुलर कोर्स में पता चलेगा। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, बस थ्री मंथ्स के hand holding strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाएगा। एक बार कोर्स कंप्लीट हुआ, ठीक है, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Double eight six zero five four zero five zero one sorry eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस यहाँ पर कोर्स आपको कराया जाएगा और वो भी वन टू वन, ऐसा नहीं है रिकॉर्डेड कोर्स आपको दे दिया, आपकी क्वेरीज को सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। और एक बार बात करके देखिए, कोर्स के बारे में जानिए, ठीक है ना, आपको पता चलेगा कि कोर्स लगभग लगभग फ्री ही आपके लिए होता हुआ नजर आएगा अगर आप उस तरीके से करना चाहोगे तो। बाकी आ, अगर साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो बड़ा है, तीन लाख पाँच लाख पचास लाख एक करोड़, तो आप इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो, साथ में यहाँ पर आप काम कर सकते हो हमारे, ओके। आ, कुछ ना कुछ एडिशन आपको फायदा यहाँ पर होता हुआ नजर आएगा। एक बार कॉल करके देखिए, बात करके देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो हम TD Power की बात कर रहे थे। क्या TD Power से रिलेटेड हमने यहाँ पर पहले शेयर से रिलेटेड बातें करी है, तो एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो TD Power से रिलेटेड हमने इस पर्टिकुलर शेयर को से रिलेटेड बातें नहीं करी, ठीक है, कोई इशू नहीं है। तो TD Power की अगर मैं बात करूं तो हमने यहाँ पर ट्रेड किया था 190 के अराउंड, ठीक है ना। हमने आ, कुछ टाइम पहले अगर मैं बात करूं इसके अराउंड है ना, इस पर्टिकुलर पीरियड के अराउंड हमने ओके मई में यहाँ पर इसे ट्रेड किया था, प्रॉफिट लेके हमने यहाँ पर निकल भी गए थे। तो अभी हमारे पास ये शेयर नहीं है, ठीक है, और शायद किसी के पास होगा भी नहीं, तो इसे थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। बात करते हैं TD Power की, और TD Power की बात करें तो सबसे पहले स्मॉल कैप शेयर है, 4704 करोड़ रुपए की कंपनी है। तो हमारे चैनल का नाम स्मॉल कैप है, तो हम छोटे शेयर से रिलेटेड ही मोस्टली बातें करते हैं। कंपनी करती क्या है वो यहाँ पर देख लेते हैं। Engage in the manufacturing of AC generator, electric motors for various applications which are specifically designed to suit the needs of the customer based on their requirement and specification. है ना, जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से, है ना, अपने क्लाइंट के हिसाब से ये अपने जो ये प्रोडक्ट्स है वो बनाते हुए नजर आते हैं, जिनमें एसी जनरेटर और इलेक्ट्रिक मोटर्स ये बनाते हुए दिखाई देते हैं। प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में अलग अलग चीज़ें, जैसे कि यहाँ पर tailor for a wide range of turbines including steam, gas, hydro and wind. Okay, अलग अलग तरीके से जो चलने वाली टर्बाइंस है वो बनाते हुए नजर आते हैं, as well as engine such as diesel and gas. And it is the leading manufacturer of AC generator, uh, delivering across the spectrum from 1 to 250 megawatt per annum, है ना। तो इस तरीके के यहाँ पर ये, uh, एसी जनरेटर भी बनाती हुई नजर आती है। आप जाके एक बार इनकी वेबसाइट पे देख लीजिए, लगभग 53% इंडिया में और बाकी 47% एक्सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं। ऑर्डर बुक की बात करें क्वार्टर वन 2024 में लगभग 1385 करोड़ रुपए की यहाँ पर ऑर्डर बुक खड़ी हुई है, है ना। विद डोमेस्टिक ऑर्डर लगभग 55 करोड़ यहाँ का इनका ऑर्डर है और 260 करोड़ यहाँ पर इनका, अ, एक्सपोर्ट का ऑर्डर यहाँ पर दिखाई देता है, ठीक है। बाकी हम बात करें और चीज़ की, कैपेक्स भी प्लान्ड है, है ना। क्लाइंट की बात करें यहाँ पर इनके क्लाइंट्स भी आप देख सकते हैं, टॉप 10 क्लाइंट को लगभग 65 टू 70% यहाँ पर रेवेन्यू आता हुआ दिखाई देता है। शेयर यहाँ पर स्प्लिट भी देता है और अच्छा काम करता हुआ नजर आता है। इनकी वेबसाइट पे आप विजिट करेंगे, इनके प्रोडक्ट से रिलेटेड यहाँ पर जान लीजिए, ठीक है। कंपनी करती क्या है, कहाँ पर है, वो सब चीज़ आपको समझ में आएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंस्टॉल कैपेसिटी और सब चीज़ यहाँ पर आपको दिखाई देती हुई नजर आएगी। कंपनी किस तरीके से यहाँ पर ट्रैक्शन, ओके, यहाँ पर आप देखिए जियोथर्मल, मरीन, हाइड्रोथर्मल, यहाँ पर हर तरीके से ये कंपनी, अ, डाइवर्सिफाइड बिजनेस करती हुई नजर आती है, तो अच्छी खासी कंपनी नजर आती है, <clears throat> ठीक है। तो कंपनी के बारे में और जानते हैं तो यहाँ देखिए 38 का पी है, इंडस्ट्री का पी 47 का है, तो सस्ता नजर आएगा। बट स्टिल हमेशा की तरह मैं आपसे कहूँगा पी के बेस पे कभी काम मत करिए, ठीक है। काफ़ी ज्ञानी बुद्धिमान लोग आपसे कहेंगे कि कम पी है ले लीजिए या ज़्यादा पी है मत लीजिए, वो चीज़ें धरी की धरी रह जाती है। बट आप चीज़ों को देखोगे तो आपको समझ में आएगा चीज़ों का पी हमेशा हाई रहता है। पी की बात, आर ओ सी आर ओ ई की बात करें ठीक ठाक है, ठीक है। यहाँ पर और चीज़ें देखें तो यहाँ पर 314 रुपये का हाई लगाया था, 137 का 52 वीक लो है और इंट्रिंसिक वैल्यू 94 है, 2 की फेस वैल्यू है। थोड़ा बहुत डिविडेंड भी कंपनी यहाँ पर देती हुई नजर आती है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक रेंज में चलने के बाद 2011 से लेके एक, अ, पर्टिकुलर पीरियड तक, ठीक है, 2022 में निकलता हुआ नजर आया और तब से अगर आप देखोगे शेयर भागता ही नजर आ रहा है, गिरता हुआ नजर नहीं आ रहा।
शेयर अब यहाँ पर कंपनी के नंबर से रिलेटेड बातें कर लेते हैं तो आपको पता चलेगा अच्छी खासा काम करती हुई दिखाई दे रहा है यहाँ पर ये शेयर। और ईयरली और बेसिस पे आप यहाँ पर देखोगे तो कंपनी का जो ईयरली बेसिस पे आ, जो रिवेन्यू है वो रिवेन्यू अच्छा खासा कंपनी का बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। एज वेल एज यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखोगे वो भी यहाँ पर अच्छा खासा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। मार्जिन यहाँ पर फ्लैट है, ठीक है, और यहाँ पर आप देखिए नेट प्रॉफिट वो भी बढ़ रहा है, तो अच्छी चीज है, है ना, ईयरली बेस पे यहाँ पर चीज़ों का बढ़ना, ठीक है, या फिर ईयरली बेस पे चीज़ों का घटना। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर बात करते हैं कंपनी के ईयरली परफॉर्मेंस की, जो कि वाई ऑन वाई बेसिस पे जो चलता आ रहा है। तो मार्च में आप देखोगे 2012 में 1000 करोड़ की सेल्स थी, उसके बाद गिरता हुआ नजर आया, ठीक है। इसी वजह से आप देख पा रहे होगे कि लगभग आ, कुछ सालों तक शेयर एक कंसोलिडेशन मोड में था, जो मैंने अभी चार्ट दिखाया भी था और आपको उसके रिलेटेड बताया भी था कि क्या ये शेयर जो है एक कंसोलिडेशन मोड पे काफी सालों तक चलता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर आप देखिए जो चार्ट मैंने दिखाया था कि एक कंसोलिडेशन मोड है, है ना, और बल्कि गिरता ही हुआ नजर आया है। कहाँ हाई इसने लगभग नाइन्टी रुपीज़ के आसपास लगाया था, फिर उसके बाद ये शेयर पंद्रह रुपये पे आ गया था। तो इसके पीछे का रीज़न क्या था? इसके पीछे का रीज़न यही था कि कंपनी का परफॉर्मेंस भी डल होता हुआ नजर आया था इस पर्टिकुलर पीरियड में। बट अब आप देख पा रहे हो कि कंपनी के जो नंबर्स है, ठीक है, वो यहाँ पर सुधरते हुए नजर आ रहे हैं, जिस वजह से कंपनी यहाँ पर अच्छा परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है ऑन the price appreciation के बेस पे। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स बढ़ रहे हैं और बोरोइंग कंपनी की बात करें तो बिल्कुल जीरो हो चुकी है सितंबर के हिसाब से। दो करोड़ रुपए वर्किंग पे हो गया, इसमें दस करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट और कैश की बात करें लगभग 191 करोड़ रुपीस का यहाँ पर कैश भी पड़ा हुआ है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, प्रमोटर्स का 34% के शेयर है। एफ की बात करें, यहाँ पर प्रमोटर्स ने कुछ हिस्सेदारी बेची थी, वो एफ और डी I Is दोनों ने यहाँ पर मिलकर खरीद ली है। पब्लिक के पास जितने शेयर थे वो यहाँ पर अब धीरे धीरे कम हो रहे हैं। दिसंबर में भी आप देखोगे तो दिसंबर में भी शेयर यहाँ पर कम होते हुए नजर आए, 21% के आसपास के शेयर पब्लिक के पास यहाँ पर नजर आते हैं। अब यहाँ पर आप चीजों को देखिए तो कुछ प्रमोटर्स के डेजिग्नेटिव पर्सन, मतलब जो ज़्यादा रिलेटिव या ज़्यादा क्लोज होते हैं, जो जानते हैं, वो यहाँ पर लगातार शेयर को बेचते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। बल्क डील यहाँ पर आप देख सकते हैं, ब्लॉक डील की बात करें वो भी यहाँ पर देख सकते हैं कौन खरीद रहा है कौन गिर बेच रहा है। Aditya Birla Sun Life mutual fund ने लगभग एक लाख शेयर यहाँ पर खरीदते हुए नजर आए थे एक, एक अगस्त 2023 को, ठीक है। और कंपनी का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं कि किस तरीके से चल रहा है। बात करते हैं अब चार्ट से रिलेटेड कि यहाँ पर चार्ट क्या कह रहा है, कंपनी का यहाँ पर शेयर क्या कहता हुआ नजर आ रहा है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर क्या करेंगे, बात करेंगे। बट उससे पहले आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट रहेगी कि I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इस तरीके के वीडियो मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की हम रिकमेंडेशन देते नहीं है, सिंपली आपको अपने ड्यू डिलीजेंस और सीख के ही यहाँ पर चीज़ों को लेना है। वीडियोस बनाई गई है, आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं वीडियोस को, है ना, सीख सकते हैं। बाकी हमारा चैनल यहाँ पर आप चाहो तो double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबर को सेव करके कोर्स की डिटेल ले सकते हैं, सीख सकते हैं और हमारे साथ काम करना है तो इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करके साथ में काम भी कर सकते हैं। बात करते हैं TD Power सिस्टम की।
TD Power सिस्टम अब क्या है, क्या रहा है। देखिए एक अच्छी खासी तेजी इसने दिखाई, ठीक है, और दिखाने के बाद एक लंबा कंसोलिडेशन, अगर मैं बात करूं तो लगभग आज सात सात आठ महीने हो चुके हैं इस पर्टिकुलर शेयर को एक ही रेंज में यहाँ पर घूमता हुआ नजर आया, भागता हुआ नजर नहीं आया। बट अभी आप देखोगे तो इसने कुछ रेंज को तोड़ते हुए नजर आया है और लगभग पाँच परसेंट के ऊपर जाके तीन सौ एक रुपये पे ये शेयर चल रहा है। अब क्या, तो अब ये है कि जैसे ही ये शेयर तीन सौ तेरह और चौदह रुपये का जो लेवल मैंने अभी आपको बताया भी था रिसर्च के टाइम पे, जैसे ही वो अपने 52 वीक हाई या ऑल टाइम हाई कुछ भी कह लीजिए उसे तोड़ता है, जो कि तीन सौ चौदह रुपये है, यहाँ पर शेयर में एक तेजी होती हुई नजर आएगी। ठीक है, अभी जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, देखना है अगर वो ब्रेक करता है और ब्रेक करने के बाद रुकता है तो इस शेयर में एक तेजी होती हुई नजर आ सकती है, जो कि इस शेयर को कहाँ की तरफ लेके जाएगा, जो कि इस शेयर को और ऊपर के लेवल की तरफ लेके जा सकता है, जो कि मैंने यहाँ पर निकाल भी रखा है। लगभग लगभग ये शेयर को पाँच सौ रुपये की तरफ लेके जाता हुआ दिखाई देगा, जो कि एक बहुत अच्छा परसेंटेज दिखाई देता है। बट याद रखिए जब कोई भी शेयर बताया जाता है तो उसके साथ में रिस्क भी इन्वॉल्व रहती है, ठीक है ना। अगर आप बिना रिस्क के, बिना रिस्क मैनेजमेंट के चलेंगे ना, आंख बंद करके, है ना, तो लॉन्ग टर्म में आ, कहानी चेंज भी हो सकती है। लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म में भी कहानी चेंज हो सकती है, लॉन्ग टर्म में भी कहानी चेंज हो सकती है। जैसे कि आपने देखा है कि ये शेयर काफी सालों तक गिरता हुआ नजर आ रहा था, कंसोलिडेशन करता हुआ नजर आ रहा था, ठीक है ना। तो उस रेंज में दोबारा गिर के कंसोलिडेशन रेंज में जा सकता है और फिर सालों तक ना चले, ऐसा भी हो सकता है। तो आपको क्या करना है, लेवल्स को निकलने का वेट करना है, फिर उसके बाद आप एंट्री के बारे में सोच सकते हैं, बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी हो। जब आप एंट्री के बारे में सोचो तो फिर एक स्टॉप लॉस भी सोचिएगा, और स्टॉप लॉस पाँच, चार, चार, पाँच, छः, दस रुपए का यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाइएगा, जो कि लगभग दो तीन चार परसेंट के आसपास का बैठता है। ओके, और उसके बाद देखेंगे कि चार परसेंट का तो आपका रिस्क हो गया, और रिवॉर्ड की बात करें तो रिवॉर्ड लगभग लगभग आपका सत्तर अस्सी परसेंट का हो गया। तो इसी को ही रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी कहते हैं कि कम रिस्क में अच्छा शेयर को खरीदना और अच्छे पैसे बनाना। या तो आपको तीन चार परसेंट का लॉस होगा या फिर साठ सत्तर परसेंट आपके रिटर्न आपके बनते हुए नजर आएंगे। ठीक है, तो बाई सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है। और सीखने के लिए मैं हमेशा आपको बार बार बताता हूँ कि हमारे कोर्स को करेंगे तो risk reward ratio, risk management क्या होती है, है ना, जिसके बेसिस पे पैसा बनता है, बड़े-बड़े लोगों ने पैसा बनाया, वो आपको यहाँ पर समझ में आएगा। ठीक है, बाकी लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें, इन नंबरों को नोट करके कोर्स कर सकते हो और साथ में काम कर सकते हो। Thank you so much, God bless.